Dear Students, BPSC की तैयारी में मैथ्स और Reasoning का अपना महत्व है। हालांकि इसमें 10 questions आते हैं और ये 10 questions आजकल बहुत वेरिएबल ढंग से आने लगे हैं, यानी math के, Reasoning के कितने questions आएंगे ये आप नहीं कह सकते, ये हर साल बदल रहा है, इसका अनुपात बदल रहा है। तो इस पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले बहुत सारे स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं questions ऑफ the day का। 24 घंटे के लिए कुछ टॉपिक्स हम आपको देते हैं, ये टॉपिक्स जिनसे questions आते ही आते हैं। दूसरी बात, ये टॉपिक्स आपके लिए साइडलाइन टॉपिक्स है, इसके अलावा भी आपको पढ़ना पड़ेगा। उम्मीद है कि आप पढ़ रहे होंगे और साथ में हमारा ये साइडलाइन टॉपिक्स कर लीजिए, आपका रिजल्ट काफी हद तक कंफर्म हो जाएगा। चलिए आज के टॉपिक पे आते हैं। math और Reasoning के questions, कितने questions करने चाहिए, हो सकता है कम से कम समय में, किस बुक को पढ़ें, क्या तरीका अपनाएं, क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, कितनी संख्या इनकी होती है, सब आज बात करेंगे, एकदम आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए, 69वीं से पहले लास्ट ईयर जब एग्जामिनेशन हुआ bpsc का, उससे पहले 5 questions मैथमेटिक्स के और 5 questions reasoning के आते थे, एकदम प्रोपोर्शनली 5-5 questions math और Reasoning के। लेकिन 69 लैंडमार्क था, ये सारे एग्जाम्स में सबसे बड़ा लैंडमार्क था और अच्छा है कि हो गया तो आपके 70वीं के एग्जामिनेशन में ये बहुत सारा हिंट दे रहा है कि तैयारी कैसे करना है, रिजल्ट कैसे लेना है, फाइनल कैसे निकालना है। लाइक 69th में जब एग्जामिनेशन हुआ तो math और Reasoning में math को हटा दीजिए, सारे questions, सभी 10 questions reasoning के थे। हाँ, इसमें एक अच्छी बात यह हुई कि सारे 10 questions reasoning के तो थे, लेकिन लगभग सारे questions बनने वाले थे। सबसे पहले आइए क्वेश्चन देख लेते हैं। 69th जो 30 सितंबर 2023 को आयोजित हुआ, उसमें Reasoning का पहला क्वेश्चन, math का एक भी नहीं था। मैथमेटिकल Reasoning था लेकिन मैथ्स के क्वेश्चन नहीं थे एज सच। पहला क्वेश्चन देखिए जो आया, हम B for boy B series के क्वेश्चन दिखा रहे हैं, 16 नंबर। इससे पहले सभी 15 क्वेश्चन हिस्ट्री का था जो हम review कर चुके हैं। पहला क्वेश्चन देखिए आया, एक कूट भाषा में ग्रेट को ये कहते हैं, मॉन्क को ये कहते हैं, तो विगोरस को क्या कहेंगे। अब ये क्वेश्चन कहां से था, कैसे बनेगा, किस तरह का क्वेश्चन था, टफ था या आसान था? तो पहली बात, ये एकदम आसान क्वेश्चन था। मिलेगा कहां? ये कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन था और कोडिंग डिकोडिंग के थोड़े से Practice के बाद questions बन जाते हैं। तो ये क्वेश्चन आसान था, बनने वाला था। हम बुक्स की भी बात करेंगे कि ये सब कहां मिल जाएगा, इजी बुक कौन सा होगा जिससे आप पढ़ करके अच्छी तैयारी भी कर सकते हैं। भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित समूहों में बेजोड़ को खोजिए, यानी किसका मेल नहीं है, कौन सीरीज में नहीं है, इसे खोजिए। ये कहां से है? तो ये सीरीज से श्रृंखला परीक्षण टॉपिक से है और ये क्वेश्चन भी बनने वाला है। इस तरह के questions आएंगे, बन जाएंगे। नेक्स्ट आइए, एक कंपनी की 4 शाखाएं हैं, एम, एन, ओ और पी स्थित हैं और ये सब पूरा डिटेल्स दिया हुआ है। एम और पी के बीच की दूरी क्या है? ये क्वेश्चन दिशा और दूरी से है, दिशा और दूरी से। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए 19 नंबर, एक निश्चित कूट भाषा में गेम को ये कहते हैं, बीट को ये कहते हैं, तो मेड को क्या कहेंगे? ये क्वेश्चन कहां से है? ये भी कोडिंग डिकोडिंग से है, यानी कूट लेखन से है। क्वेश्चन का लेवल क्या है? क्वेश्चन एकदम आसान है, बनने वाला है। इसके एग्जाम्पल्स भी हम दिखाते चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये 20 नंबर क्वेश्चन, यानी पांचवा क्वेश्चन Reasoning का। क्यू पूर्व की ओर यात्रा करता है, एम उत्तर की ओर, एस और टी विपरीत दिशा में है, तो निम्नलिखित में से कौन सा निश्चित रूप से सत्य है? ये किस चैप्टर का है? Reasoning के दिशा और दूरी का है, और दिशा और दूरी के ऐसे 20 क्वेश्चन आप बना लेंगे, ये क्वेश्चन बन जाएगा। नेक्स्ट इक्कीस नंबर आइए क्वेश्चन देखते हैं। एक व्यक्ति रमेश जिसके पास 100 वर्ग भूमि का प्लॉट है, अपने पड़ोसी सुरेश से और आगे सब कुछ बताते हुए निम्नलिखित में से कह रहा है कि कौन सा सही है। ये किस चैप्टर का है? ये मैथमेटिकल Reasoning का है। इसमें थोड़ा सा मैथमेटिक्स होता है, लेकिन ये Reasoning का ही क्वेश्चन है। थोड़े से Practice से ये क्वेश्चन भी बनने वाला है। नेक्स्ट आइए, निम्नलिखित विकल्पों में से बेजोड़ कौन है? अब कह रहा बेमेल कौन है। अब इसमें थोड़ा सा इंग्लिश का वर्ड आ गया है, तो ये किस चैप्टर का है? ये वर्गीकरण का है, क्लासिफिकेशन का है। इसका भी Practice करने से इसके भी क्वेश्चन बन जाते हैं। नेक्स्ट आइए, निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? तो ये क्वेश्चन भी सीरीज टेस्ट का है, श्रृंखला परीक्षण का है। तो सीरीज टेस्ट से दो क्वेश्चंस होंगे। ये थोड़ा सा टफ होता है और कभी-कभी टाइम भी लेता है, तो जो लोग बहुत कमजोर हैं इस तरह क्वेश्चंस में थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है, छोड़ सकते हैं। 24 नंबर क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में लुप्त संख्या बताइए कौन है? ये किस चैप्टर का क्वेश्चन है? लुप्त पदों का भरना, इसी लुप्त पद को आपको भरना है, यानी मिसिंग नंबर को फिल करना। तो टाइम टेकिंग होता है, आप चाहें तो इसे छोड़ सकते हैं। 25 नंबर क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, यहां पर कथन और निष्कर्ष है। कह रहा है एक दिवसीय मैच में एक खिलाड़ी ने 200 रन बनाए, 160 स्पिनरों ने बनाए, सही कथन को चुनिए। ये किस चैप्टर का है? ये कथन और निष्कर्ष यानी स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन चैप्टर का है। सभी 10 क्वेश्चंस थे, आपने देखा सभी Reasoning के थे। अब ये बनेंगे कैसे? आइए बुक्स की बात कर लेते हैं, जिस पर आप अगर आधे घंटे देते हैं, आधे घंटे डेली आधे घंटे देते हैं और चाहते हैं कि 5-6 क्वेश्चन हम बना लें यहां से भी, तो डेली आधा घंटा दीजिए। अब आइए बुक्स की बात। पहली बात, तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स का बेस्ट बुक उनके अनुसार होता है, जिसे वो समझ लेते हैं, Practice कर रहे हैं, या उनके गाइड ने जिस बुक को बताया उसे उन्होंने फॉलो किया, वही उनके लिए अच्छा होता है। इस क्षेत्र में किरण पब्लिकेशन एक अच्छा नाम है। किरण का Reasoning और मैथमेटिक्स अच्छा आता है, बट हम कई चीज़ों को देख करके किताबों के नाम लेते हैं, जैसे पूरे देश में मिल रहा हो, देश के हर कोने में मिल जा रहा हो, इसका प्राइस कॉस्ट इफेक्टिव हो, थोड़ा सा रीजनेबल हो, और वही बात मिल जाए, आसानी से मिल जाए। क्योंकि कई बार जब हम कहते हैं तो किताबें आउट ऑफ स्टॉक हो जाती हैं और फिर छात्र हमसे बार बार बोलते हैं सर नहीं मिल रहा है, सर आपने डेट दे दिया है, इतने तारीख से कोर्स स्टार्ट हो रहा है, इतने तारीख से तैयारी हम करना चाहते हैं, किताब नहीं मिल रहा, क्या करें? तो हम अब अरिहंत को फॉलो करने लगे हैं, चूंकि अरिहंत देश के कोने कोने में मिल जाता है इसकी किताबें। अब देखिए Reasoning के लिए हमारी अगर आप बात करेंगे, हम फिर से कह रहे हैं किरण का math और Reasoning बेस्ट होता है, बट थोड़ी मोटी होती है, थोड़ा एक्सटेंसिव होता है। और जो टारगेटेड स्टूडेंट्स होते हैं, रेलवे, बैंकिंग या दरोगा या एसएससी की तैयारी करते हैं, तो उनके लिए किरण पब्लिकेशन का बेस्ट है Reasoning math. लेकिन आप जब हमसे पीसीएस के थ्रू बात करते हैं, पीसीएस के लिए जुड़े हुए हैं, तो, तो आप टाइम कम लगे, आसानी से समझ में आ जाए और इजीली अवेलेबल हो, ये सब हम देख करके परमुटेशन कॉम्बिनेशन के बाद आपको हम किताब सजेस्ट करते हैं। तो मेरे हिसाब से अरिहंत की बुक Reasoning की ये वाली आप देख सकते हैं, ये बुक ठीक ठाक है, ठीक ठाक ढंग से बताया हुआ, बल्कि अच्छी बुक है। और इसके अंदर का पेज हम आपको दिखा देते हैं। जो अभी हम बात कर रहे थे लॉजिकल Reasoning या सीरीज टेस्ट या कोडिंग डिकोडिंग, ये इसका आप इंडेक्स है, आप देख सकते हैं सारा चैप्टर इसमें अवेलेबल है। दूसरी बात, इसका इंग्लिश वर्जन देखिए ये है, इसका इंग्लिश वर्जन भी ठीक है, सेम बुक है, इसका सेम बुक है, इंग्लिश वर्जन है, इसका अंदर का इंडेक्स भी आप देख सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स करंट का वेट कर रहे होंगे, करंट अगले एपिसोड में बात करेंगे, इसमें काफी लंबा ऑलरेडी हो चुका है। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे में आज का पहला टॉपिक है मॉडर्न इंडिया का, आधुनिक भारतीय इतिहास का confirm topic, confirm question, question आएगा ही आएगा। और यह है 19वीं 20वीं शताब्दी का सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, जिसे पुनर्जागरण भी कहते हैं। यानी ब्रह्म समाज से उठाइए और जितनी भी संस्थाएं और सुधारक हैं और उनकी नीतियां हैं, उनका स्थापना वर्ष है, उनका मुख्यालय है, ये सब करना है तो पुनर्जागरण यानी 19वीं 20वीं शताब्दी का सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन। दूसरा टॉपिक साइंस का एक रहता है, जो आज है केमिस्ट्री का topic, carbon and its compound, carbon और उसके यौगिक, केमिस्ट्री का टॉपिक है दूसरा टॉपिक। और तीसरा टॉपिक एक रहता है करंट अफेयर्स का, जिसमें आज है पहला टॉपिक, तीन टॉपिक्स है करंट का। आज है पहला टॉपिक है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, जो अमेरिका और वेस्ट इंडीज के संयुक्त मेजबानी में इस वर्ष हुआ, भारत ने जीता। उसका दूसरा टॉपिक है, चूंकि टोटल तीन टॉपिक्स हैं, दूसरा टॉपिक है चंद्रयान थ्री, इसका प्रक्षेपण किस दिन हुआ, कहां से हुआ, किस दिन ये चंद्रमा पर इसकी लैंडिंग कब हुई, कहां हुई, ये सब डिटेल्स आप करेंगे चंद्रयान थ्री। तीसरा टॉपिक अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन है। तो बहुत सारी शुभकामनाएं, best of luck, take care.